ना मैदा, ना बेसन, ना सूजी, ना ही आलू, ना कोई मसाला, फिर भी बन जाएंगे ये चटपटे से हमारे कोन। तो यहाँ पर आज मैं बिना मसाले के, बिना आलू के ये चटपटे कोन बनाऊंगी। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं। अचानक से मेहमान आ जाएं या बच्चों को कुछ खाना हो, बच्चे जिद कर रहे हो तो उनके लिए आप बना सकते हैं बिना झंझट के ये टेस्टी सी चटपटी कोन। तो यहाँ पर मैंने जो सामग्री ली है वो है गेहूं का आटा। तो नॉर्मल हम अपने घर में जब भी रोटी बनाते हैं तब ये थोड़ा बहुत आटा तो बच ही जाता है, और फ्रिज का रखा हुआ आटा हो तो हमारी रेसिपी के लिए और भी अच्छा है। वैसे अगर आप इस रेसिपी के लिए आटा लगा रहे हैं तो फिर आप थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल डाल लें। मैं नॉर्मल जब भी आटा लगाती हूँ तो मैं एक चम्मच घी और थोड़ा सा नमक अपने आटे में इस्तेमाल करती हूँ, जो मैं रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करती हूँ। तो ये बढ़िया सा फ्रिज का रखा हुआ ठंडा आटा है और टाइट आटा है, तो इससे होगा क्या, जो हमारी कोन बनेगी वो बहुत ही ज़्यादा क्रंची करारी बनेगी। अब आप सोच रहे होंगे मैंने मसाले नहीं लिए, मैंने आलू नहीं लिए, तो स्टफिंग किसकी भरेंगे? तो देखिएगा बहुत मज़ेदार सी रेसिपी है और स्टफिंग भी इतनी आसान है और इतनी टेस्टी है कि मैं गारंटी लेती हूँ आप इसे देखकर तुरंत बनाने के लिए रेडी हो जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा तेल लिया पैन में, उसमें डाला हींग और जीरा। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर अदरक ली है। एक बड़े साइज के प्याज को इस तरह से महीन कट करके ले लिया है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर गाजर इस्तेमाल की है और थोड़ी सी शिमला मिर्च। अगर आपके पास गाजर शिमला मिर्च नहीं है तो आप सिर्फ प्याज हरी मिर्च ले सकते हैं, उससे भी ये अच्छा बन जाता है नाश्ता हमारा। और अगर आपके पास और भी चीज़ें हैं, जैसे इनके अलावा आप इसमें को वो जो स्वीट कॉर्न वगैरह आते हैं वो भी यहाँ पर मिला सकते हैं, मटर डाल सकते हैं, पर मसाला कोई इस्तेमाल नहीं करना है हमें। देखिएगा कितनी मज़ेदार स्टफिंग बनकर तैयार होगी। मैं बार-बार बोल रही हूँ, टेस्टी और चटपटी। तो कैसे होगी बिना मसाले के हमारी स्टफिंग चटपटी? तो यहाँ पर हमने इसको 80% तक पका लिया है। अब जब ये सारे वेजिटेबल्स पक गए हैं तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये थोड़े से ठंडे हो जाएं। इन्हें ढक कर नहीं पकाना है, खुले में पकाना है ताकि इनमें क्रंच बना रहे। यहाँ पर इसको हम इस तरह से प्लेट में फैला देंगे ताकि थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए। अब मेन सामग्री जो इसमें जाएगी ना वो है ये सेव, जो हम नमकीन भा-, सेव भाजी वगैरह बनाते हैं ना, नमकीन मोटे से बेसन के सेव होते हैं और इनमें परफेक्ट मसाला होता है, बढ़िया हींग, नमक, मिर्ची। और ये लीजिए हमने इनको इस तरह से मिक्सी के जार में डालकर हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। दरदरा सा करना है हमको, बहुत ज़्यादा महीन पाउडर नहीं बनाना है। अब यहाँ एक मिक्सिंग बाउल में हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। और यकीन मानिए इस स्टफिंग से आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो, मिनटों में बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है हमारी ये स्टफिंग। ना आलू उबालना है, ना ग्रेट करना है, कोई झंझट नहीं। तो बाकी की जो वेजिटेबल्स हमने यहाँ पर फ्राई करके रखी थी उन्हें हम यहाँ पर मिक्स कर देंगे। तो आपने देखा ना, बिना मिर्च मसाले डाले हमने यहाँ पर अपनी ये टेस्टी सी स्टफिंग बना ली, आलू का भी इस्तेमाल नहीं किया। तो है ना ये मज़ेदार सी रेसिपी। जब भी कभी अचानक से मेहमान आ जाए ना, तो आप फटाफट से ये स्टफिंग बनाकर कुछ भी बना सकते हो, कचौड़ी बना सकते हो या आपको सैंडविच वगैरह बना सक बनाने हैं वो भी आप बना सकते हो। मैं यहाँ पर बच्चों के लिए ये कोन बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल जो मेरा आटा होता है रोटी का, उसको गूंद लिया था और वो रखा हुआ आटा है। मैं ये दोपहर में बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो ये सुबह का आटा है मेरा। तो ये देखिए बढ़िया सा टाइट आटा लगा हुआ है और टाइट आटा ही लगाइए। अगर आप आटा लगाकर लगा रहे हैं तो टाइट आटा लगाइए, और अगर आपको इसको मैदे वगैरह में बनाना है तो वो भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक रोटी बेल लेंगे बड़ी सी। रोटी ना बहुत ज़्यादा पतली बेलनी है ना बहुत ज़्यादा मोटी बेलनी है, मीडियम बेलनी है हमको। अब ये लगा रही हूँ मैं यहाँ पर टोमेटो केचप। आप हरी चटनी लगा सकते हो या वैसे मौसम में कच्चे आम की चटनी है, जो भी लगा सकते हैं आप इसमें, जो भी लगानी है, सिर्फ हमें स्टफिंग को चिपकाना है इसके ऊपर। तो बढ़िया सा एक जो लेयर लगेगी ना, तो उससे हमें आराम रहेगा जब हम वो रोल बनाएंगे ना, कोन बनाएंगे। और इस तरह से देखिए मैंने बेलन से हल्का सा दबा दिया है। और अगर आप चाहें तो इस आटे में थोड़ी सी अजवाइन डाल सकते हो, अजवाइन का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से दो कट लगाए हैं और हमारी यहाँ पर चार कोन बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए किस तरह से हम इसको मोड़ रहे हैं, मैं आपको और नीचे से कैमरा करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, और किनारे से चिपकाते जाइए, नीचे का हिस्सा भी चिपका दीजिए ताकि ये खुले नहीं। वैसे ये खुलती नहीं है और खुल भी जाएगी तो अंदर तक सिक जाती है बढ़िया से, हल्की सी खुलती है, पूरा रोल कभी भी नहीं खुलता है। और ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से हाथों से थोड़ा सा और अच्छे से चिपका दिया है। तो ये हमारी बढ़िया सी कोन बनकर तैयार हो गई है। मिनटों में बन गई गेहूं के आटे की, जो नॉर्मल सबके घर में रखा रहता है थोड़ा बहुत फ्रिज में गूंदा हुआ आटा, उससे। और स्टफिंग भी आपने देखी, बिना किसी झंझट के फटाफट से हमारी स्टफिंग भी रेडी हो गई। तो यहाँ पर हम बना लेंगे ये बढ़िया सी कोन। मैंने साइड में ऑयल गरम होने के लिए रख दिया है क्योंकि मैं इनको डीप फ्राई करने वाली हूँ।
बच्चों को थोड़ा सा अच्छा लगता है इस तरह से, और जब वो कुछ मांगते हैं कि स्पेशल सा कुछ उन्हें चाहिए आप बना के दे दो, और थोड़ा सा देखने में इंटरेस्टिंग हो तो बच्चे और भी खुश हो जाते हैं। तो यहाँ पर देरी ना करते हुए फटाफट से हम सारी कोन अपनी रेडी कर लेंगे, बढ़िया सी चिपका कर, और थोड़ा सा इस तरह से हाथों से प्रेस करते जाइए ताकि हमारी ये कोन खुले नहीं और देखने में अच्छी सी लगे। तो है ना मज़ेदार सी रेसिपी। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक कर दीजिएगा, रेसिपी को शेयर कर दीजिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर आपको कोन नहीं बनानी है तो आप इस तरह से पॉकेट बना सकते हैं, और ये पॉकेट भी आप तल लेंगे तो ये भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये सब इंस्टेंट वाली रेसिपी है कि अचानक से कोई आ जाता है या बच्चे मांग रहे हैं कुछ तो आप उन्हें बनाकर दे सकते हो घर में मिलने वाले आसान से सामान से। अब यहाँ पर इसको बढ़िया से हम गरम तेल कर लेंगे, फिर तेल को हम थोड़ा सा धीमी आंच में कर देंगे और उसके बाद हम इनको सेकेंगे, क्योंकि गेहूं का आटा है तो थोड़ा सा ये अंदर तक सिक जाएगा। और जब इस तरह की कोई चीज़ बनती है तो बच्चे बड़ी बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। तो ये देखिए बढ़िया सी ये कोन क्रंची करारी बनकर रेडी हो गई हैं। तो इनको मैंने खूब अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इस तरह से फ्राई कर लिया है। और अब लेंगे हम सॉस, और आगे मैं आपको दिखाती हूँ इन्हें आप अगर मेहमानों के सामने सर्व करें तो कैसे करें, और अगर आप अपने बच्चों को दे रहे हैं तो भी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाकर दे दीजिए, बच्चों को अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा, या ये alu bhujiya आती है ना, तो मैंने alu bhujiya थोड़ी सी ले ली है कटोरी में और थोड़ा सा यहाँ पर केचप ले लिया है, और इस तरह से डिप करेंगे और alu bhujiya को थोड़ा सा महीन कर दीजिए हाथों से। और ये देखिए लगने लगे ना, देखने में भी बढ़िया और खाने में भी बढ़िया। तो अगर रेसिपी पसंद आ रही हो तो एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छे लगते हैं और फटाफट से बन भी जाते हैं। तो मेहमान आ जाएं या फिर बच्चे जिद करें तो फटाफट से बनाएं ये टेस्टी से चटपटे कोन बिना मिर्च मसाले और बिना आलू के। तो है ना मज़ेदार सी रेसिपी। चलिए एंजॉय कीजिए, और मैं यहाँ पर इनको रेडी करके ले जा रही हूँ अपने बच्चों के पास। एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पर मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कितनी क्रंची बनी हुई है, और जो मसाले की लेयर है वो तो खाने वाले को पता भी नहीं चलता है कि आपने इसके अंदर स्टफिंग किस चीज़ की डाली है। बस वो आइडिया लगाते रहते हैं कि इसके अंदर किस चीज़ की स्टफिंग है।